दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम centroid पे आगे के लेक्चर की ओर हैं। दोस्तों कभी कभार हो सकता है कि आपको इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे जाए centroid के अंदर। अब लगभग मैंने हर एक शेप पे आपको क्वेश्चन सॉल्व करा दिया, अगर आप बहुत अच्छे से देखोगे। बट अगर आप चाहते हो कि नहीं और अच्छे से आपकी चीज़ें कवर हो तो देखो यूट्यूब पे तो मैंने करवा दिया, तो आप हमारे एप्लीकेशन पे जा सकते हो। आप वहाँ पे अलग अलग कोर्सेस अवेलेबल है, आप दोस्तों वो ले सकते हो, आप वन टू वन मुझसे पढ़ सकते हो और आपके यूनिवर्सिटी वाइज आप पढ़ सकते हो। तो चलते हैं दोस्तों, इसे भी हम कवर करने के लिए। देखो यहाँ पे क्या बोला है, टी सेक्शन के बारे में दिया है और समथिंग यहाँ पे देखो इसका डायमेंशन भी दिया हुआ है टू हंड्रेड इंटू ट्वेंटी, और दोस्तों उसके वेब का डायमेंशन दिया है दोस्तों फिफ्टीन इंटू, सॉरी ये फिफ्टीन है, आ, ये डायमेंशन दोस्तों फिफ्टीन है, fifteen into two hundred, two forty दिया है दोस्तों, तो ये टू फोर्टी दिया है, तो ये टू फोर्टी भी हम लिख ले रहे हैं। And find the position of centroid, तो हमें क्या करना है, centroid का पोजीशन निकालना है। तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ दोस्तों, देखो मैं इसे, इस वाले डायग्राम को मैं यहाँ ले लेता हूँ, प्रॉपर दिख रहा है। अब देखो मुझे अगर इसका centroid निकालना है तो मैं टेबल बना दूँ, इसमें ज़्यादा कुछ टेंशन नहीं रहता, जल्दी सॉल्व हो जाता है। टेबल हो गया। अब टेबल में अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको वही वाला, अब दोस्तों यहाँ पे दो ही फिगर दिख रहा है तो दो ही फिगर के लिए रहेगा टेबल। तो ये वाला पार्ट तो हटा भी सकते हैं हम, बस इतना चाहिए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे या इतने में भी हो सकता है काम, ज़्यादा बहुत बड़ा सम नहीं जाएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे पार्ट आ गया, यहाँ पे एरिया आया, यहाँ पे एक्स आया, यहाँ पे एक्स आया, यहाँ पे वाई आया, और यहाँ पे पूरा का पूरा पार्ट है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या है दोस्तों पार्ट, यहाँ पे क्या है दोस्तों एरिया, यहाँ पे क्या है दोस्तों सॉरी, यहाँ पे क्या है दोस्तों एक्स, यहाँ पे क्या है दोस्तों वाई, यहाँ पे क्या है दोस्तों ए एक्स, यहाँ पे क्या है दोस्तों ए वाई। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़ है कि ये डायग्राम आपको प्रॉपर समझ में आना चाहिए। तो देखो सबसे पहले मैं ये वाला पार्ट ले रहा हूँ और फिर वेब वाला पार्ट ले रहा हूँ। ऐसे भी आप डायग्राम फॉर्म में बना सकते हो। एरिया अगर मैं इसकी बात करूँ तो भाई ये रेक्टेंगुलर फिगर है, तो रेक्टेंगुलर फिगर है तो ये जस्ट इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, 200 मल्टीप्लाई बाय 20, तो फाइनली दोस्तों ये 4000 इसका एरिया हो गया। और अगर समझो इसका एरिया निकालना है इस पार्ट का तो 240 मल्टीप्लाई बाय 15 कर दो, तो देखो 240 मल्टीप्लाई बाय 15 तो समथिंग इसका 36 हो गया। ना तो इसमें मुझे कोई भी पार्ट माइनस नहीं करना है, मुझे इस पार्ट का ही centroid चाहिए तो कोई माइनस नहीं करूँगा। एक्स क्या आएगा दोस्तों, एक्स वाला अगर आप डिस्टेंस की बात करोगे तो सबसे पहली बात, ये वाला अगर मैं फिगर दूं तो दोस्तों देखो ये वाला जो फिगर है, देखो ये यहाँ से ओरिजिन है, ओरिजिन से हम हमेशा कंसिडर करते हैं, और ये रेक्टेंगुलर फिगर है तो इसका centroid बीच में आएगा। तो दोस्तों ये पूरा कितना है दोस्तों, 200 है, तो ये 100 है और दोस्तों ये एक्स है तो एक्स को पैरेलल लाइन है तो मतलब एक्स इक्वल टू हंड्रेड हो गया। और दोस्तों ये वाला पार्ट क्या है, वाई, तो ये पूरा 20 है तो ये कितना हो जाएगा 10, तो 10 आपका क्या है वाई। बट दोस्तों यहाँ से यहाँ तक वाई इस लाइन को पैरेलल है तो यहाँ नीचे से पूरा चाहिए रहेगा दोस्तों, तो ये वाला पार्ट उसमें ऐड होगा। तो देखो जब आप एक्स लिखोगे तो एक्स कितना आएगा 100, बट जब आप y लिखोगे दोस्तों तो y इतना नहीं चलेगा, बस इतना नहीं चलेगा दोस्तों, उसको ज़मीन से लेना होगा। तो ये आप तो लोगे ही, साथ में दोस्तों उसमें 240 ऐड हो जाएगा, तो 240 और 10 कितना हो गया दोस्तों 250। ये हमेशा याद रखना। अब देखो दोस्तों ये वाला पार्ट हो गया। अब ये वाला पार्ट होने के बाद अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला पार्ट, अब देखो ये वाला पार्ट इस तरह से, अब ये वाला पार्ट अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आपका क्या हो गया दोस्तों, ये 15 है, तो देखो इसका centroid भी ऐसे बीच में आएगा। तो दोस्तों देखो हम x का निकालते हैं तो पैरेलल टू x, तो बस ये वाला डिस्टेंस रहेगा, तो ये वाला डिस्टेंस रहेगा। तो दोस्तों ये 15 है, उसका हाफ कितना आएगा 7.5। बट अगर किसी ने ये 7.5 बस लिखा तो रॉन्ग हो जाएगा। इससे अच्छा आप क्या करो पता है, 15 का हाफ लेने से अच्छा फिर ये वाला डिस्टेंस आपको नहीं समझेगा ना। तो आप देखो ये वाले का एकदम मिडल पॉइंट मतलब ये है, तो ये पूरा आपको पता है 200 है, तो उसके पहले वाला इसका भी 100 ही रहेगा, क्योंकि ये पूरा फिगर है तो उसके बीच में से अगर मैं ले रहा हूँ तो हाफ पार्ट ये आ गया। तो यहाँ से अगर आप 7.5 निकालोगे तो प्रॉपर नहीं आ पाएगा। अब दोस्तों देखो अगर मैं इसका ये वाला डिस्टेंस ले रहा हूँ, यस ले सकते हो, क्योंकि यहाँ से ये जो centroid पे जो डिस्टेंस आएगा वो जमीन तक टच है तो ले सकते हो। तो 240 का आधा आधा कितना आएगा दोस्तों 120। बहुत ही शानदार तरीके से बता रहा हूँ, उम्मीद कर रहा हूँ कि आप बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हो। अब देखो दोस्तों यहाँ तक होने के बाद अब प्रोसीजर बहुत ईजी है, इसमें 100 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये देखो ऑलरेडी कितने जीरो है, तीन दो जीरो और बढ़ गए, ये 36 में दो जीरो और बढ़ गए। अब ये फोर इंटू अगर मैं 25 करूँ तो ये 100 होगा और उसमें एक ज़ीरो इसका और ऑलरेडी तीन ज़ीरो, तो कैलकुलेशन एकदम हाई लेवल पे चल रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो 36 में ये हो गया कैलकुलेशन, 36 इंटू वन ट्वेंटी, तो देखो दोस्तों three six double zero multiply by one twenty, तो दोस्तों ये कितना आएगा four three two zero zero zero.
अब दोस्तों बस ये मुझे देखना ही, लिखते टाइम हो सकता है कहीं पे आ, मैंने एक आध ज़ीरो कम ना लिख दिया हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे समीशन ऑफ ए अगर आप देखने जाओगे तो एरिया का प्लस कितना होगा दोस्तों, four thousand plus thirty six hundred, तो फाइनली दोस्तों seven six double zero. A X का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों, फोर लाख है शायद, one two three four five. इस वीडियो पे उतना व्यू आ जाना चाहिए दोस्तों, three six one two three four. तो दोस्तों ये कितना हो गया, seven six one two three four. अब दोस्तों ए वाई का अगर मैं प्लस करूँ तो वन है, one two three four five six, one two three four five six, एकदम सीरियस होके करना है, plus four three two zero zero zero. तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे कितना है, one forty three two triple zero. अब दोस्तों यहाँ पे, अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद आप यहाँ पे क्या निकालोगे दोस्तों, X bar summation of A X upon summation of A Y bar summation of A Y upon summation of Y, summation of A. Finally अगर आप इसे सॉल्व करते हो तो आपका आंसर क्या आएगा दोस्तों, देखो मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, आप आराम से सॉल्व भी कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे लिखने जाऊँ तो दोस्तों ए एक्स का क्या वैल्यू है, three seven six one two three four divide by क्या आएगा दोस्तों, सेवन सिक्स डबल ज़ीरो। तो फाइनली ये हंड्रेड आ रहा है, और सेंटीमीटर अगर सम में है, एम एम है, शायद सम में एम एम है तो आपको एम एम में आंसर लिखना है। वाई का one four three two one two three divide by seven six double zero. तो फाइनली दोस्तों one eighty eight point four two, one eighty eight point four two by M M में दिया है तो एम एम में ही आंसर लिखो, हो गया। क्या डिफिकल्ट था। तो अगर कभी भी अगर आपको आई सेक्शन पे आया, टी सेक्शन पे आया, सी सेक्शन पे आया तो भाई कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ऐसे ही सॉल्व करना है। इसलिए मैंने ऐसे भी एग्जाम्पल्स ले लिए। अब दोस्तों बारी है नेक्स्ट सम की। आपको पता है कि आपको लग रहा होगा यार ये बहुत डेंजर सम है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, आप आसानी से ये सम भी सॉल्व कर सकते हो। मैं चाहता हूं कि इस क्वेश्चन को थोड़ा सा बड़े फॉर्म में कर दूं। देखो दोस्तों इतने सम्स अगर आप प्रैक्टिस करके जाते हो तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगा, आप आराम से पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व कर सकते हो। अब देखो दोस्तों सबसे पहली बात है कि यहाँ पे मैं एक्स और वाई एक्सिस ले लूँ। देखो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, और दोस्तों ये समथिंग नीचे भी आ रहा है, इस बार डायग्राम नीचे भी चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, माइनस में जाएंगे और क्या है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे एक सर्कल है, यहाँ पे, और समथिंग यहाँ पे, यहाँ तक कोई पार्ट जा रहा है और इसके ऊपर ये वाला पार्ट इसको यहाँ पे मिल जाएगा। और दोस्तों इसके बाद अगर आप बहुत अच्छे से देखते हो तो आपको यहाँ पे एक ज्वाइंट है, हाँ, ये भी है। अब देखो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है 120 है, मतलब ये वन, सॉरी देखो मैं डायमेंशन के ऊपर आ रहा हूँ, ये 120 mm है और ये 60 mm है। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ तक का पार्ट हमें पता है दोस्तों, यहाँ तक का देखो ये वाला डायग्राम ना थोड़ा सा मैं परफेक्ट बना देता हूँ। ये वाला देखो, ये वाला डायग्राम ऐसे है और ये वाला जो पार्ट है दोस्तों देखो इसके हाफ पे यहाँ से चीज़ें स्टार्ट है, तो यहाँ से ये ऐसा है। अब प्रॉपर डायग्राम को समझने की कोशिश करो, तो यहाँ से ऐसा है, मतलब यहाँ से यहाँ तक का पार्ट दोस्तों, यहाँ से नीचे तक का पार्ट, यहाँ से यहाँ तक का पार्ट हमें कितना दिया दोस्तों, 100 mm। अगर ये 100 है तो ये भी कितना होगा दोस्तों, 100 mm। अब देखो दोस्तों यहाँ पे हमें इनडायरेक्टली ये ऊपर वाला जो पार्ट है दोस्तों ये सेमी सर्कल है, ऊपर वाला पार्ट, तो हमें सेमी सर्कल के बारे में यहाँ पे दिया है दोस्तों। सेमी सर्कल का अगर आप ध्यान से देखोगे तो सेमी सर्कल का उन्होंने हमें क्या दिया है दोस्तों, रेडियस दिया हुआ है 60, और सेमी सर्कल का उन्होंने हमें रेडियस दिया है। और फाइनली हम क्या, हमें और अलग से क्या दिया है दोस्तों, ये जो छोटा वाला सर्कल है उसके बारे में दिया है, तो मतलब ये देखो ये सर। तो दोस्तों अब इस तरह से मैंने ये पूरा का पूरा पार्ट लिखा, पूरा का पूरा डायमेंशन है। अब मैं चलता हूँ नेक्स्ट पेज पे, मैं इसे बहुत ही अच्छे तरीके से क्या करता हूँ दोस्तों, सॉल्व करता हूँ और देखता हूँ कि क्या आता है दोस्तों इसका centroid वाला पार्ट। तो दोस्तों मैंने फाइनली ये पूरा का पूरा चार्ट भी बना दिया कि आपका टाइम बच जाए, वीडियो ज़्यादा लेंथी ना हो, कम से कम टाइम में आप सब पूरा का पूरा प्रिपरेशन कवर करो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं अलग-अलग पार्ट्स ले ले रहा हूँ। यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो रेक्टेंगल्स ले ले रहा हूँ। देखो रेक्टेंगल कलर सही नहीं है, रेड रेड सेम नहीं अच्छा लगता, पर ले लिया तो चलो। दूसरा तो मैं अगर बात करूँ तो ट्राइंगल, एंड तीसरा अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों सेमी सर्कल, और अगर मैं चौथा बात करूँ तो दोस्तों सर्कल। देखो मैं बहुत ही अच्छे से, बहुत ही प्यारा लेक्चर आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आपने इतने सम्स का ही प्रैक्टिस कर लिया तो बहुत अच्छे से हो गया। अगर आपसे पॉसिबल हो रहा होगा तो पेड लेक्चर्स ले लोगे तो और अच्छा प्रिपरेशन आपका हो जाएगा। पर इतने में भी आपको बस थोड़ा सा अपनी ओर से मेहनत करना होगा। वहाँ पे कैसे आपको नोट्स मिल जाता तो बहुत अच्छे से आपकी चीज़ें हो जाती। अब देखो दोस्तों एरिया अगर हम ध्यान से देखें, Pradeep Giri Academy application है हमारा। अगर आप यहाँ पे देखोगे एरिया अगर हमें निकालना है रेक्टेंगल का, तो देखो फटाफट अगर मुझे रेक्टेंगल का एरिया निकालना है तो रेक्टेंगल का लेंथ कितना है 120 मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ कितना है, आ, यहाँ पे कितना है वन टू वन टू बारह हज़ार। Then दोस्तों अगर मैं ट्राइंगल की बात करूँ तो ट्राइंगल का क्या आता है दोस्तों, half into base 120 multiply by height कितना है दोस्तों 60। तो दोस्तों ये कितना आ जाएगा थ्री सिक्स डबल ज़ीरो। अगर आप ध्यान से देखोगे सेमी सर्कल का अगर आप निकालना चाहो तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, पाई इंटू आर. आर कितना है दोस्तों, आर का अगर हम वैल्यू देखें तो आर का वैल्यू कितना है बड़े वाले सर्कल में सिक्सटी है। तो दोस्तों सिक्सटी पाई आर स्क्वायर है ना दोस्तों, pi r square divide by semi circle है, डिवाइड बाय टू। तो दोस्तों यहाँ पे कितना आया फाइव सिक्स फाइव फोर। अभी हम माइनस करेंगे जिसको जिसको हमें माइनस करना है। एंड दोस्तों इसके बाद अगर हम देखें तो सर्कल, सर्कल का कितना है दोस्तों, तो आपको पता है पाई आर स्क्वायर है। आर का वैल्यू कितना है दोस्तों, आर का वैल्यू है फोर्टी। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर्टी का स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा five zero two six five four. अब देखो दोस्तों सबसे पहले आप क्वेश्चन को ध्यान से समझने की कोशिश करो। मैं क्वेश्चन यहाँ से ट्राई करूंगा क्योंकि वहां पे थोड़ा सा सम खराब हो जाएगा। हाँ देखो यहाँ पे determine the centroid of the plane lamina, shaded portion is remove. मतलब इस बार आपको शेडेड पोर्शन को रिमूव करना है, मतलब ये वाला पार्ट आपको शेडेड वाला पार्ट आपको क्या करना है, माइनस करना है। देखो लिखा है ना शेडेड पोर्शन इज रिमूव। तो देखो मैं हर टाइप की चीजें आपको कवर करवा के ले रहा हूँ दोस्तों। देखो अगर तो इसलिए तारीफ तो चलना चाहिए यार। अब देखो यहाँ पे शेडेड पोर्शन को मैंने माइनस ले लिया। अब देखो सबसे बड़ा टास्क यही रहता है दोस्तों एक्स वाई निकालना। तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसको नेक्स्ट पेज पे कॉपी करूँ और नेक्स्ट पेज पे कॉपी करके ये वाला पार्ट पूरा का पूरा हटा दूँ। हाँ अब मैं यहाँ से जो चीज़ें हैं सॉल्व करूँ और पीछे फिलअप करूँ फटाफट। अब देखो दोस्तों अगर मैं रेक्टेंगल की बात करूँ तो देखो रेक्टेंगल अगर मैं यहाँ पे लूँ, देखो ये जो मेरा डायग्राम है, देखो ध्यान से ये मेरा एक्स और वाई एक्सिस है रेक्टेंगल दोस्तों यहाँ पे, तो रेक्टेंगल का centroid बीच में ही आएगा। तो ये आपका पैरेलल टू एक्स है तो मतलब ये एक्स है, ये पूरा कितना है दोस्तों, ये पूरा 120 है, तो ये कितना आएगा 60। तो एक्स कितना हो गया दोस्तों 60। वाई कितना हो जाएगा दोस्तों, वाई ये पूरा का पूरा कितना है दोस्तों 100 है, तो वाई कितना हो जाएगा 50। तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों 50। अगर हम बात करें ट्राइंगल की, तो ट्राइंगल कितना है दोस्तों, ट्राइंगल, अब देखो दोस्तों ट्राइंगल, ट्राइंगल की बात करें तो ये देखो ये वाला पार्ट हटा दे रहा हूँ, ट्राइंगल यहाँ पे। अब आपको पता है कि ट्राइंगल के 90 साइड से वन थर्ड वन थर्ड हम लेते हैं। तो दोस्तों देखो वन थर्ड का पहले मैं डिस्टेंस निकाल लूँ, तो ये वाला पार्ट कितना है दोस्तों 60 है, 60 डिवाइड बाय थ्री करोगे तो 20 आएगा। ये 120 है, 120 डिवाइड बाय थ्री करोगे तो 40 आएगा। अब देखो दोस्तों ये है, बट एक चीज़ का ध्यान रखना कि ये वाला जो पार्ट है दोस्तों ट्राइंगल का, ये वाला पार्ट अगर आप देखोगे तो नीचे साइड में, तो नीचे साइड में है तो माइनस फॉर्म में रखना होगा। तो देखो दोस्तों यहाँ पे ये वाला x जो है माइनस ट्वेंटी आएगा, क्योंकि वो ओरिजिन के नीचे है इसलिए माइनस होगा। और आपको पता है कि डाउन में y में क्या होता है दोस्तों, माइनस वैल्यू होता है। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ ये वाला, तो ये वाला दोस्तों क्या आएगा 40 है, सॉरी ये x है, ये आपका x है, ये x है सॉरी, और ये वाला y है, तो y माइनस आएगा दोस्तों, तो y माइनस ट्वेंटी यहाँ पे, तो ये भी हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब मैं चल रहा हूँ सेमी सर्कल पे। अब सेमी सर्कल का पार्ट ये है, देखो सेमी सर्कल मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ये देखो ये हमारा सेमी सर्कल है। सेमी सर्कल का आपको पता है ये वाला पार्ट है, इसको हम कैसे डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस तो हो गया पैरेलल टू एक्स, तो ये डिस्टेंस मतलब रेडियस, तो सेमी सर्कल का रेडियस क्या था दोस्तों, सेमी सर्कल का रेडियस अगर आप देखोगे बड़े वाले का तो 60 था, तो ये वाला एक्स वाला पार्ट कितना हो गया दोस्तों 60, वाई वाला पार्ट कितना आएगा दोस्तों, तो ये निकालने के लिए ये वाला पूरा जमीन से हमें लेना होगा, ओरिजिन से ये पूरा प्लस होना, पहले ये निकालना होगा। ये कैसे निकालते हैं, फोर आर, आर मतलब सिक्सटी है, डिवाइड बाय थ्री पाई, आपको याद होगा फॉर्मूला, ट्वेंटी फाइव समथिंग आ रहा है दोस्तों, और उसमें ये डिस्टेंस कितना है दोस्तों हंड्रेड है, तो उसमें हंड्रेड अगर हम प्लस कर दे रहे हैं तो वन ट्वेंटी फाइव। तो दोस्तों ये देखो वन ट्वेंटी फाइव, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, one twenty five point four six है दोस्तों। अब देखो दोस्तों ये सर्कल, सर्कल में हमने क्या सिखाया था दोस्तों, देखो अब ये वाला पूरा माइनस कर दो, यहाँ पे दोस्तों देखो सर्कल है। अब आपको सर्कल का पता है, सर्कल का centroid यहाँ पे होता है। तो दोस्तों देखो सर्कल का centroid अगर यहाँ पे है, मतलब यहाँ पे है centroid सर्कल का यहाँ पे, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है दोस्तों हंड्रेड है। तो आपको वाई तो आपको पता चल गया दोस्तों हंड्रेड है। और अगर मैं x की बात करूँ तो x मतलब पैरेलल टू x मतलब ये वाला डिस्टेंस, तो ये कितना है वन ट्वेंटी, हाफ कितना होगा दोस्तों सिक्सटी, तो यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों सिक्सटी। अब ओवरऑल हमने पूरा का पूरा यहाँ पे जो भी हमारे डिस्टेंसेस हैं दोस्तों हमने फाइंड आउट कर लिए। अब नेक्स्ट हमारा टारगेट है मल्टीप्लिकेशन, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई वन बारह हज़ार seventy two seven two one two three four zero देख लेना। अब देखो दोस्तों A Y one two twelve thousand multiply by fifty, तो सिक्स फाइव जीरो।
देन दोस्तों इसके बाद three six double zero multiply by forty, तो one forty four one two three and three six double zero multiply by minus twenty, तो यहाँ पे कितना आएगा माइनस सेवन टू एक दो तीन। देन दोस्तों इसके बाद five six five four point eight six multiply by sixty, तो ये कितना आएगा दोस्तों three three nine two nine one point six और five six five four point eight six multiply one twenty five point four six seven zero nine four five eight point seven. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो minus point five four multiply by sixty, तो ये कितना आएगा दोस्तों minus three zero one five nine two point four और minus five zero two six point five four multiply by hundred, तो क्या आएगा दोस्तों minus five zero two six five four point कितना। तो लगभग हमने ये पूरा का पूरा पार्ट कवर कर दिया। अब मैं चाहता हूँ कि नेक्स्ट पेज पे मैं आ जाऊँ और नेक्स्ट पेज पे मैं इसे आगे अच्छे से सॉल्व करूँ, क्योंकि ये मेरे पास पूरा गिवन डेटा है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो समीशन ऑफ हम सबसे पहले ये निकालेंगे, समीशन ऑफ ए एक्स निकालेंगे and summation of A Y निकालेंगे। तो दोस्तों क्या आएगा, समीशन ऑफ ए, ए को अगर मैं प्लस करूँ तो twelve thousand plus three six double zero plus five six five four point eight six plus, uh, sorry minus five zero two six point five four. देखो कैल्सी में पुटिंग अच्छे से करना, तो one six two two eight point three two. अब दोस्तों यहाँ तक का पार्ट ये हो गया। अब हम ये प्लस करते हैं seven seven two one two three four zero सही से one four one two three one four four one two three plus three three nine two nine one point six minus three zero one five nine two point four. तो दोस्तों यहाँ पे कितना आएगा nine zero one six double nine point two. अब यहाँ पे सिक्स कितना जीरो है भाई, one two three five five minus seven two zero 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 plus seven zero nine four five eight point seven और दोस्तों इसके बाद अगर आप देखोगे तो minus five zero two six five four, तो समथिंग seventy three four eight zero four point seven आ गया। अब क्या करना है दोस्तों, एक्स बार और वाई बार, चलो डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, आप फॉर्मूला लिख देना, अब तो लेक्चर नंबर समझ रहे हो कौन सा चल रहा है। तो दोस्तों देखो यहाँ पे समीशन ऑफ ए एक्स लेंगे तो nine zero one six double nine point two divide by area का summation one two two eight point three two, तो fifty five point five six आ रहा है दोस्तों, fifty five point five six. अब दोस्तों अगर मैं नेक्स्ट अगर लूँ तो कितना आ रहा है, seven three four eight zero four, summation of Y A Y लिया और one sixty two two eight point three two, तो ये कितना आया दोस्तों, forty five point two seven nine. तो दोस्तों बहुत ही अच्छे से ये पूरा का पूरा पार्ट कवर किया। फिर से बता देना चाहता हूँ कि भाई जहाँ पे अगर एम एम हो तो एम एम लिख देना, नहीं तो मार्क्स कट होगा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे से हमने ये पूरा का पूरा पार्ट बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्व कर लिया। उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा का पूरा पार्ट बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों। और बहुत ही अच्छे से नीचे प्यारा प्यारा कमेंट कर देना, बहुत मेहनत किया हूँ। जय हिंद दोस्तों।